Meen Rashi वालों का आने वाला दिन यानी कि 20 March 2021 का दिन कैसा बीतेगा। लेकिन सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूं 20 March 2021 के पंचांग के बारे में। आज तिथि है सप्तमी, नक्षत्र है रोहिणी, पक्ष है शुक्ल पक्ष, दिन है शनिवार। आज के दिन सूर्य उदय का समय है छः बज के पच्चीस मिनट में, सूर्य अस्त का समय है छः बज के बत्तीस मिनट में। ऋतु है वसंत। आज का दिन काल है बारह घंटे छः मिनट उन्नीस सेकंड का। महीना है फाल्गुन। आज के दिन शुभ समय शुरू होता है बारह बज के चार मिनट पीएम से बारह बज के बावन मिनट पीएम तक। अशुभ काल शुरू होता है छः बज के पच्चीस मिनट एएम से आठ बज के दो मिनट एएम तक। राहु काल शुरू होता है नौ बज के सत्ताईस मिनट एएम से दस बज के अंठावन मिनट एएम तक। दिशाशूल है पूरब दिशा की ओर। तो ये था आपके आने वाले समय का पंचांग। मित्रों, इस वीडियो के अंत में आपके आने वाले समय का अनोखा टोटका, भाग्यशाली रंग एवं भाग्यशाली अंक है, तो आप उसे भी देखें। लेकिन सबसे पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें। इस वीडियो के नीचे हरे हरे महादेव कमेंट कर दें एवं वीडियो को बड़े ही ध्यान से आप सुनने का प्रयास करें। मित्रों, सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूं आपके घर परिवार के बारे में। दोस्तों, आने वाले समय में आपका पारिवारिक जीवन सामान्य होगा, न ज़्यादा बेहतर न ज़्यादा खराब। मित्रों, आने वाले समय में यदि आप अपने घर परिवार में कोई भी परिवर्तन, कोई भी बदलाव करना चाहते हैं तो परिवर्तन के दृष्टिकोण से आपका आने वाला समय सामान्य होगा, न ज़्यादा बेहतर न ज़्यादा खराब।
मित्रों, आने वाले समय में यदि आपके प्रेम संबंध की बात करें तो प्रेम संबंध के दृष्टिकोण से आपका आने वाला समय बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा। मित्रों, आने वाले समय में यदि आप अपने प्रेमी या अपनी प्रेमिका से मुलाकात करते हैं तो आप दोनों का संबंध बहुत ज़्यादा रोमांचक एवं बेहतर होगा। आने वाले समय में आपके प्रेमी या आपके प्रेमिका का साथ, उनका सपोर्ट आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा। लेकिन आने वाले समय में यदि आपके व्यापार, आपके व्यवसाय की बात करें तो आपके कामकाज के दृष्टिकोण से आपका समय सामान्य से बहुत ज़्यादा नीचे है। मित्रों, आने वाले समय में यदि आप अपने व्यापार के क्षेत्र में कोई भी परिवर्तन करते हैं तो परिवर्तन करने से पहले जो आपके सहकर्मी हों, जो आपके कर्मचारी हों, उन लोगों के साथ आपको बात करना चाहिए, उन लोगों के साथ आपको सलाह मशवरा करना चाहिए, क्योंकि आपके आने वाले समय के लिए यह बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो इसके बाद बात करते हैं कि आने वाले समय में आपके लिए अनोखा टोटका, भाग्यशाली रंग एवं भाग्यशाली अंक क्या है। मित्रों, आने वाले समय में आपके लिए भाग्यशाली रंग है पारदर्शी एवं गुलाबी। आपके लिए भाग्यशाली अंक है आठ यानी कि एट। मित्रों, आने वाले समय में अपने समय को बेहतर एवं शानदार बनाने के लिए आपको गरीब कन्याओं में खीर बांटना चाहिए। यदि आप ऐसा करते हैं तो आपका आने वाला समय बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा। तो मित्रों, आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें। इस वीडियो के नीचे हरे हरे महादेव कमेंट कर दें एवं इस वीडियो को आप हर जगह शेयर कर दें। धन्यवाद।